गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं सब? ठीक है ना? कोरोना चल रहा है, सब ठीक तो है? ठीक है, तो हम ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, सबको पता ही होगा। तो चलो शुरू करते हैं हमारी क्लास, ठीक है? तो बच्चों कल हमने क्या देखा था? जैसी संगत वैसी रंगत, ठीक है? जैसी संगत वैसी रंगत, ठीक है? तो हमने आ, हम अब स्टार्ट करने वाले हैं क्या? हम अब स्टार्ट करने वाले हैं अलग अलग संबंध अर्थात अलग अलग परिणाम, ठीक है? तो कल मैंने आपको पढ़ने के लिए बोला था, सब पढ़कर आ गए? हाँ, और हाँ, कल का गृह कार्य सबने पूरा किया? कहानी रिकॉर्ड करके भेजनी थी, ठीक है? तो अगर जिनका नहीं हुआ वो जल्दी आज करके भेज दीजिए, ठीक है? तो अभी अलग अलग संबंध अर्थात अलग अलग परिणाम मतलब क्या होता है बच्चों, मैं बताती हूँ। अलग अलग संबंध, अगर मेरा संबंध अच्छा है तो मुझे परिणाम अच्छा मिलेगा, अगर मेरा संबंध बुरा है तो मुझे परिणाम भी बुरा मिलेगा। बस यही है, ये हम एक उदाहरण के उदाहरण के साथ समझने वाले हैं, ठीक है? सो उदाहरण है बिजली। बिजली है, अगर बिजली शीतक से जोड़ी जाए यानी फ्रिज से जोड़ी जाए तो पानी को क्या कर देती है? ठंडा कर देती है। अगर वही बिजली तापक को जोड़ी जाए तो पानी को क्या कर देती है? गर्म कर देती है, ठीक है? इसी प्रकार से बिजली कौन है? बिजली हम हैं, ठीक है? शीतक कौन है? अच्छी आदतें हैं, और तापक क्या है? बुरी आदतें हैं। और जो वायर है वो क्या है? चुनाव है, ठीक है? तो बिजली अगर शीतक से जोड़ी जाए यानी हम अगर अच्छी आदतों से जुड़े तो हम कैसे होंगे? अच्छे होंगे, मतलब अच्छा परिणाम ही मिलेगा ना हमें। और अगर हम तापक से यानी बुरी आदतों से जुड़े तो हमें परिणाम भी बहुत बुरे मिलेंगे, जिसको हमें बहुत बुरी तरह से भुगतना भी पड़ेगा। ये तो हमें हमेशा याद रखना है कि हमें हमेशा शीतक यानी अच्छी आदतों से जुड़े रहना है, ना कि तापक से। सकारात्मक पसंद यानी सकारात्मक परिणाम, नकारात्मक पसंद यानी नकारात्मक परिणाम। यानी इसका मतलब क्या है प्यारे बच्चों? इसका मतलब है कि अगर हम सकारात्मकता से सॉरी अगर हम सकारात्मक पसंद करते हैं, सकारात्मक मतलब क्या है? शीतक, पहले बता देती हूँ। सकारात्मकता मतलब क्या? एग्जाम्पल के लिए शीतक, और नकारात्मकता मतलब क्या है? तापक, ठीक है? समझ में आ गया सबको? तो आ, फिर हम हम तो यदि आप एक सकारात्मक चुनाव करते हैं तो आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, और यदि आप नकारात्मक चुनाव करते हैं तो आपको कैसे परिणाम मिलेंगे? नकारात्मक परिणाम मिलेंगे। एक बार चुनाव कर लेने पर उससे संबंधित परिणाम ही आपका पीछा करेगा। अगर एक बार आपने चुनाव कर लिया तो उसका ही परिणाम आपका पीछा करेगा, ना कि किसी दूसरे का। यदि बुरी लड़कियों से मैंने दोस्ती कर ली तो मुझे मतलब परिणाम भुगतने की बारी है, तो मैं ये नहीं बोल सकती कि मुझे उन जैसे मतलब अच्छी लड़कियों का परिणाम चाहिए, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल सकती, ठीक है। तो मैंने बुरा काम किया है तो मुझे बुरा ही परिणाम मिलेगा, ऐसा होता है, ठीक है। फिर ठीक वैसे ही यदि आप यातायात के नियम तोड़ते हो तो अवश्य ही वहाँ पर उपस्थित पुलिस आपको देखकर सीटी बजाएगी और आपको दंडित करेगी। यदि आप कानून तोड़ते हो तो उसका दंड पाओगे। इसी प्रकार जब आप पूरी जागरूकता से अपनी संगति का चुनाव करते हो तो आपको उस संगति का ठीक वैसा ही फल मिलेगा। ठीक है, सबको समझ में आ गया? चलो अब मैं आपको कल की कहानी सुनाती हूँ। कल की कहानी, ठीक है। कल मैंने रिकॉर्ड करने के लिए भेजा था ना वो। तो कहानी का नाम क्या है बच्चों? वास्तविक पारसमणि। बिल्कुल ठीक। तो मैं आपको कहानी शॉर्ट में समझा देती हूँ। तो सैकड़ों वर्ष पूर्व भारत में शिव जी का महान भक्त रहता था। उसका नाम क्या था? भोलू था। ब, बराबर। तो जो भोलू था उस पर प्रसन्न होकर भगवान शिव जी ने उसे क्या वरदान दिया बताओ? कौन बताएगा मुझे? बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। तो भगवान शिव जी ने उसे कहा कि वृंदावन जाओ, वहाँ पर द्वादश आदित्य टीला पर तुम्हें संत सनातन गोस्वामी मिलेंगे। उनके पास एक पारसमणि भी है। अगर तुम उस पारसमणि को किसी भी लोहे से स्पर्श कराते हो तो वो लोहा सोने में परिवर्तित हो जाएगा। तो भगवान शिव की आज्ञा से आ, क्या करता है भोलू? वृंदावन जाता है, ठीक है। तो वृंदावन जाकर उससे द्वादश आदित्य टीला पर संत सनातन गोस्वामी क्या करते हुए मिलते हैं बताओ? भजन करते हुए मिलते हैं, बराबर। तो भजन करते हुए संत सनातन गोस्वामी उसे मिलते हैं। वो उनके पास जाकर हाथ जोड़कर कहता है कि भगवान शिव जी की कृपा से मैं आपके पास पारसमणि मांगने आया हूँ, क्या आप वो मुझे दे सकते हो? तो संत सनातन गोस्वामी मुस्कुराते हुए कहे, क्या कहा उन्होंने? क्या कहा? हाँ, उन्होंने कहा कि जी हाँ, मेरे पास तो पारसमणि है और वो मैं तुम्हें दे दूंगा। वो पेड़ के नीचे रखे हुए कूड़ेदान के तरफ हाथ करते हुए कहते हैं कि देखो उस कूड़ेदान में ना, उस कूड़ेदान में क्या है? पारसमणि है। तुम अगर उसमें ढूंढोगे तो तुम्हें वो मिल जाएगा। ये सुनकर भोलू भोलू तो भोलू तो अचंभित हो जाता है। भोलू को लगता है, हैं कूड़ेदान में कोई पारसमणि कैसे रख सकता है भला? फिर भी वो जाकर देखता है तो उसे पारसमणि मिल भी जाता है। तो भोलू बहुत खुश हो जाता है क्योंकि वो अब गरीब नहीं रहा था। क्योंकि पारसमणि से क्या होता है बताओ? क्या होता है पारसमणि से? हम्म पारसमणि को अगर हम लोहे से स्पर्श कराते हैं तो लोहा सोने में परिवर्तित हो जाता है। लेकिन भगवान का नामों, भगवान के नामों का जप करने से भोलू की बुद्धि क्या हो गई थी? शुद्ध हो चुकी थी। तो उसमें विचार आने शुरू हो गए। क्या विचार आने शुरू हो गए? कि ज़रूर संत सनातन गोस्वामी के पास पारसमणि से भी ज़्यादा मूल्यवान वस्तु होगी, इसलिए तो उन्होंने इसे कूड़ेदान में फेंका। फिर भोलू फिर से उनके पास गया और कहा कि संत सनातन गोस्वामी, क्या आपके पास पारसमणि से भी ज़्यादा अधिक मूल्यवान वस्तु है? तो उन्होंने कहा हाँ, मेरे पास तो इससे सैकड़ों गुना ज़्यादा मूल्यवान वस्तु है, क्या तुम्हें वो चाहिए? तो भोलू मुस्कुराते हुए कहा हाँ, मुझे वो चाहिए, क्या आप वो मुझे दे सकते हैं? तो संत सनातन गोस्वामी ने उनसे क्या कहा बताओ बच्चों? हाँ, संत सनातन गोस्वामी ने कहा कि आ, मैं तुम्हें एक शर्त दूंगा, उस शर्त को अगर तुम पूरा करोगे तभी मैं तुम्हें वो दुनिया के सबसे मूल्यवान वस्तु दूंगा। तो वो कहते हैं कि तुम्हें इस पारसमणि को नदी में फेंक देना होगा, बस ये मेरी शर्त है, उसके बाद मैं तुम्हें दे दूंगा दुनिया के सबसे मूल्यवान वस्तु। तो यह सुनकर तो वो फेंक देता है पारसमणि को। फिर वो उनसे मांगता है कि आप मुझे जल्दी से दे दो, मैं बहुत उत्सुक हूँ। फिर संत सनातन गोस्वामी उसे बैठाते हैं और कहते हैं कि अब मैं तुम्हें दुनिया की सबसे मूल्यवान वस्तु देने जा रहा हूँ, ठीक है, यही तुम्हारी मन की संतुष्टि है। मतलब क्या कि भगवान का कीर्तन, मतलब वो संत सनातन गोस्वामी ने क्या किया, भोलू को भगवान के कीर्तन में दीक्षित कर दिया। यही क्या है, भगवान भगवान का प्रेम या फिर भगवान परम धन या संपत्ति है, ठीक है। ठीक है, चलो तो हमारा टाइम भी हो रहा है, तो चलो मैं आपको बताती हूँ कि आ, हम हमारा मन बहुत चंचल है, सबको पता है हमारा मन बहुत चंचल है, एक जगह पे तो बैठ ही नहीं सकता। अभी कुछ बच्चे क्लास कर रहे होंगे ऑनलाइन है तो, और कुछ खाना खा रहे होंगे, कुछ फ़ोन खेल रहे होंगे, सही सही या नहीं बताओ? पता था मुझे। तो सबने, हमारा मन बहुत चंचल है, तो सब मेडिटेशन करते हैं ना रोज़ सुबह, ठीक है। तो आपको रोज़ मेडिटेशन करना होगा जिससे हमारा मन चंचल नहीं होगा, हमारा मन बहुत शांत होगा, ठीक है। चलो आज का होमवर्क क्या है, इस कहानी पर दस प्रश्न बना के लाओ और मुझे फ़ोटो सेंड करना है, ठीक है। चलो हरिओम।